मंदिर परिषद की लापरवाही की वजह से गरीबों के आशियाने ढहे। कटनी जिले के नगर परिषद बरही का इकलौता राम मंदिर अपनी घटिया निर्माण सामग्री की वजह से गरीबों के लिए आफत बन गया है। दरअसल मामला कुछ ये है कि मंदिर ट्रस्ट के द्वारा संचालित है, जिसके संरक्षण संवर्धन की जिम्मेदारी राम मंदिर ट्रस्ट बरही की है और ट्रस्ट के अध्यक्ष उत्तम शर्मा है के मार्गदर्शन में मंदिर परिसर के निर्माण कार्य हुआ था और इन्हीं के द्वारा मंदिर परिसर के चारों ओर बाउंड्री नुमा दीवार का घटिया निर्माण कराया गया था और तो और निर्माण के बाद पूरे एरिया को सैकड़ों हाईवा मिट्टी से भर दिया गया था। जैसे ही बरसात शुरू हुई, पहली बरसात में ही घटिया बांड्रीबाल टूटता हुआ नीचे बसे हुए लोगों के दीवारों को ढहाते हुए मिट्टी का मलबा उनके घरों में जा घुसा, जिसकी वजह से उनकी जानमाल तो दिन होने की वजह से बच गई, लेकिन उनका लाखों का सामान, कूलर, सोफा, टीवी, मोबाइल, बर्तन, फ्रिज सब कुछ नष्ट हो गया। सवाल लाखों के नुकसान और उसके मुआवजे से खत्म नहीं होता, बल्कि ये सोचने का वक्त है कि इस तरह राम के नाम का व्यापार आखिर कब तक चलेगा, कब तक राम के नाम पर लोगों को ठगा जाएगा और इस तरह के लोगों के हाथ में कमान देकर साधारण भोले भाले लोगों को परेशान और हताश किया जाएगा। मामला इतना संजीदा है कि केवल नुकसान मूल्यांकन और मुआवजे से खत्म नहीं होगा, बल्कि प्रशासन को ये भी देखना होगा कि अभी तो ये झांकी है, संपूर्ण नाटक तो बाकी है। समय रहते मिट्टी के चारों ओर मजबूत दीवार नहीं बनाई गई तो शेष बरसात में सलाम मोहल्ले को ही ढहा जाएगा। इस मामले में बरही तहसीलदार का कहना है कि जो भी मदद बनेगी वो किया जाएगा। नीरज तिवारी की रिपोर्ट।
तेज बारिश हो रही थी।
अच्छा।
अब पहली बारिश में ऐसे हादसा हो गया।
अच्छा। अच्छा आपकी आपकी ये जो दीवार है इसके ठीक पीछे हमने देखा कि काफ़ी ऊँची मिट्टी की लेयर पड़ी हुई है पंद्रह से बीस फीट ऊँची मिट्टी हुई है।
फ़र्स्ट बारिश में ये।
तो जब ये गिरी जब ये बीम गिरा आपकी दीवार तो मिट्टी और पानी का बहाव भी आपके घर की तरफ हुआ?
सब।
सब आया, मिट्टी भी बह बह के आई पानी भी आया, पूरे घर के अंदर समा गया, पानी वानी सब गया पूरे
अच्छा। हम्म। अच्छा।
ऐसे लग रहा था कि जैसे कोई
दीवार।
अच्छा आप आपकी तरफ जब ये पानी मिट्टी और ये टूटा हुआ हिस्सा दीवार का आया तो नुकसान भी हुआ होगा आपका?
भूकंप आ गया है। बहुत नुकसान हुआ ये देख लीजिए।
नुकसान का पूरा ये सामान जैसे कूलर वूलर ये जितना मोबाइल वोबाइल सब हो गया, सब ये तो टूट गया, पूरा सोफा वोफा पलंग वलंग
अच्छा।
लगभग कितने का नुकसान हुआ होगा?
बच्चे लोग की। लगभग हमारा नुकसान हुआ अस्सी नब्बे हज़ार का नुकसान भर हमारा हुआ है, पूरा नुकसान।
अच्छा। इसके बाद आपने किसी को बताया जिम्मेदार अधिकारियों को सूचना दी कि हमारे साथ ऐसे?
हाँ अधिकारी भी आए, निरीक्षण भी किए हैं, देखे भी हैं साहब,
अच्छा।
कौन आए थे?
हमारे तहसीलदार साहब आए थे, आर आई साहब आए थे और पटवारी साहब आए थे, निरीक्षण किए, देख देख के सब।
अच्छा। अच्छा देखने के बाद उन्होंने क्या आश्वासन दिया क्या कहा आपसे?
देखने के बाद उनने बोला कि वाले जो भी होगा हम सहायता राशि जो भी हम माने बनाएँगे आप लोग का।
हम्म हम्म अच्छा आपको ये जानकारी है राम राम मंदिर न्यास जो है ये ट्रस्ट जो है पूरा इसके अध्यक्ष कौन है कौन किसने इसका निर्माण कराया था?
इसका निर्माण वो ये, ये उत्तम शर्मा है पूरे ये मैन मुखिया करवाने वाले मैनेजर उत्तम शर्मा यही करवाए हैं।
मंदिर के अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। उन्हीं का खुद का काम है जो दीवार विवार बनाता है।
उन्हीं का ने वही सब काम लिए हैं वही सब काम करवाए हैं।
अच्छा अच्छा।
नाम क्या है आपका?
मेरा नाम विनोद मोंगरे है।
अच्छा कहाँ से हैं आप?
मैं बरही का यहीं का हूँ।
अच्छा आपका नाम क्या है? अच्छा।